के स्वास्थ्य की हम लाए हैं सेहत आपकी। नमस्कार, सेहत आपकी कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है, वंदन है। दोस्तों, हर हफ्ते मंगलवार व बुधवार हम आपसे साझा करते हैं स्वास्थ्य से संबंधित जानकारियां ताकि आपका स्वास्थ्य उत्तम हो सके। इसी क्रम में हमारा आज का विषय है चेहरे से झाई हटाने के आसान उपचार। और इस विषय पर विस्तृत से चर्चा करने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर Umang Khanna जी, वरिष्ठ होम्योपैथिक चिकित्सक। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। झाई क्या है, ये कैसे उत्पन्न होती है, इन सब बातों को समझने के लिए आइए चलते हैं डॉक्टर के साथ।
झाई इस वक्त की एक बहुत बड़ी समस्या है। इस बात को मैं कह के अपनी बात शुरू करना चाहूँगा, क्योंकि आप देखिए हर चौथी महिला को, हर चौथे पुरुष को झाई की शिकायत है, क्योंकि आज का परिवेश वैसा हो गया है।
जी। जी।
झाई बेसिकली आपके चेहरे पे डार्क ब्राउन या ब्लैक पैचेस होते हैं, स्पॉट्स होते हैं, उनको झाई कहते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
झाई काफ़ी प्रेवलेंट है और अब जब इतनी गर्म पड़ने लगी है तो ये बहुत देखी जाती है, जिसके बहुत सारे कारण होते हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म।
और हम देखते हैं कि आम तौर पे लोग परेशान रहते हैं कि झाई को कैसे दूर करें।
जी।
कहा यह जाता है कि चेहरा ही आईना है आपके स्वास्थ्य का, तो उसको लेकर आप परेशान रहते हैं।
जी। जी, जी।
झाई जा सकती है अगर आप थोड़ी सी सावधानी कर लें और यह पूरी तरह ठीक हो जाती है।
जी।
इसमें बहुत से लोग चिंतित रहते हैं। एक सबसे कॉमन समस्या आती है जब प्रेगनेंसी महिलाओं की होती है तब उनके झाई हो जाती है, ब्राउन स्पॉट्स हो जाती है, जो चेहरे पे बटरफ्लाई लाइक इमेजेस बन जाती हैं। यह सब ठीक होने वाली कंडीशंस हैं जो कि आमतौर पे ठीक हो जाती हैं। यह बिल्कुल ख़तरनाक नहीं होती हैं, कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचाती हैं, सिवाय इसके कि आपके कॉन्फिडेंस को कम कर देती हैं। इसके अलावा झाई का कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है तब तक कि जब तक वो किसी क्रॉनिक डिजीज़ जैसे कि एडिसन्स डिजीज़ हो गया, इस तरह की बीमारियों के कारण ना हो। तो झाई से अगर आप बचाव रखते हैं तो यह जो ब्लैक स्पॉट्स हैं आपके चेहरे पे या कंधे पे या हाथों में, यह चले जाएँगे और आप सुरक्षित रहेंगे। सबसे बड़ा तरीका जो झाई को आप बच सकते हैं वो एक आप धूप के एक्सपोजर को कम कर दें। आज का जो दौर है, आमतौर पे हम लोग देखते हैं कि आपको धूप में दौड़ना है, धूप में काम करना है, आप सेल्समैन हैं, सेल्स बॉय हैं, सेल्स गर्ल हैं और आप डिलीवरी बॉय हैं, तो उस स्थिति में आपको सन से एक्सपोजर से अपने आप को बचाना है, जो झाई का एक प्रमुख कारण है पुरुषों में और महिलाओं में जो धूप का एक्सपोजर होता है। तो अगर आप इन सब चीज़ों से अपने को बचा लेते हैं तो यह जो ब्लैक स्पॉट्स, ब्लैक पैचेस आपके चेहरे पे, जिसको झाई भी कहते हैं, छपाकी भी कहते हैं, कई जगह हिंदुस्तान में इसको छपाकी के रूप में कहा जाता है, यह पूरी तरह वक्त के साथ चली जाएगी। और आपके जो ये मेलानिन पिगमेंट इतना ज़्यादा बन रहा है, जो ये झाई को पैदा कर रहा है, वह पूरी तरह ठीक हो जाएगा और आपके मेलानोसाइट्स एवरेज से ज़्यादा मेलानिन नहीं बनाएंगे और इस प्रकार आप झाई से बच जाएंगे।
जी।
डॉक-, डॉक्टर साहब ने, अ, सही कहा, जैसा कि आप कह रहे थे कि चेहरे पे अगर कोई भी दाग होता है तो आत्मविश्वास में कमी होती है, तो चेहरे का खास ख्याल रखें। इसी पे आज हम चर्चा कर रहे हैं कि चेहरे से झाई हटाने के आसान उपचार। अब इस सेगमेंट से आगे बढ़ते हैं और अपने अगले सेगमेंट की तरफ रुख करते हैं। ये हमारा सेगमेंट है जिसमें आप दर्शक हमसे जुड़ सकते हैं फ़ोन के द्वारा और डॉक्टर साहब से झाई से संबंधित जानकारी हासिल कर सकते हैं, यानी हेलो डॉक्टर। डॉक्टर साहब से बात करने के लिए हमारे फ़ोन नंबर नोट कर लें। हमारे फ़ोन नंबर इस प्रकार हैं zero five two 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 zero five seven five six, zero five two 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 eight eight six nine eight. तो जल्दी से हमसे जुड़िए, हमें बड़ी खुशी होगी। और हमसे बात करने से पहले आप अपने टीवी सेट का वॉल्यूम थोड़ा कम कर लें। धन्यवाद। डॉक्टर साहब, झाई कितने प्रकार की होती है?
झाई मुख्य तौर पे तीन प्रकार की होती है, या यूँ कह लें तीन प्रकार की होती है और वही तीन कारण होते हैं।
जी।
सबसे पहले झाई जो होती है, जैसा कि हमने पहले बताया, सन से होती है। जो धूप की रोशनी आपके पड़ती है, इसमें मेलानिन पिगमेंट आपके स्किन के नीचे ज़्यादा बनने लगता है।
जी।
जो मेलेनोसाइट्स होते हैं आपके, यह मेलानिन पिगमेंट बनाने लगते हैं।
हाँ।
यह मेलानिन पिगमेंट ही आपको झाई के रूप में प्रोजेक्ट होता है।
हम्म, हम्म।
यह हो गया सन के कारण।
जी।
फिर एक होता है एज स्पॉट्स।
अच्छा।
एज स्पॉट्स जब आपके थोड़ा सा आप लेट फोर्टीज़ में आते हैं, पचास साल चालीस साल की उम्र को पार कर रहे होते हैं, तो आपके झाई आने लगती, पिगमेंटेशन होने लगता है।
जी।
यह आमतौर पर डार्क ब्राउन होता है और आपके शरीर और बैक दोनों पे हो सकता है।
हम्म, हम्म। जी।
फिर एक आता है डिजीज़ इंड्यूस्ड, कि कभी आपके कोई एक्जेमा हुआ है, कभी आपके एक्ने हुआ है, कभी आपके कोई एलर्जी हुई है, उससे आपके जब वो एलर्जी तो चली गई लेकिन आपके डार्क ब्राउन स्पॉट्स रह गए, तो वह भी एक तरह का HYPER PIGMENTATION होता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और एक चौथा जो बड़ा ही कॉमन होता है, जिसका नाम हमारे दर्शकों ने सुना होगा, मिलियाज्मा उसको कहते हैं। क्लियाज्मा, मिलियाज्मा ये एक ही चीज़ है। पहले मैं यहाँ बता दूं, आप लोग कभी-कभी कंफ्यूज रहते हैं कि क्लियाज्मा है कि मिलियाज्मा। मिलाज्मा और क्लियाज्मा एक ही चीज़ है। यह प्रेगनेंसी के दौरान और प्रेगनेंसी के बाद जो आपके फेस पे पैचेस रह जाते हैं, प्रेगनेंसी के स्पॉट्स रह जाते हैं, वह ही मिलियाज्मा या क्लियाज्मा कहलाते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
तो मुख्य रूप से इतने प्रकार का झाई होती है। उसके अलावा
सर, चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे। हाँ। अजमेर से एक दर्शक हमारे साथ जुड़ना चाह रहे हैं।
जी जी।
Hello, hello, hello,
hello.
Hello जी मैम।
हाँ जी सर।
जी, अपना प्रश्न रखें।
आप क्या जानना चाह रही हैं?
सर सर मतलब डिलीवरी के बाद में मतलब चेहरे पे जो कालापन आया है उसके बारे में पूछना है।
हम्म हम्म। सर ये मनीषा जी हैं, अजमेर से हैं।
हाँ मनीषा मैम, ये आपने बहुत सही सवाल उठाया।
जी। हम्म।
इसको जैसा मैं चर्चा कर रहा था, इसको क्लियाज्मा कहते हैं और यह बड़ी कॉमन समस्या है, ये आप ही की सवाल नहीं है, ये हमारे, मेरा ख्याल है लाखों दर्शकों का सवाल होगा। इसका सबसे अच्छा उपाय है कि आप इसमें होम्योपैथिक दवा ले लें और इसकी सबसे अच्छी होम्योपैथी में दवा है सीपिया।
अच्छा।
आप sepia, S E P I A, आप सीपिया 30 पावर में दो दो बूंद तीन बार यदि एक महीने तक ले लेती हैं और साथ में कैल्केरिया कार्ब 30, यह वो दवा है कैल्केरिया कार्ब 30 जो आपकी प्रेगनेंसी के बाद जितने भी सिम्टम आप में आए हैं, जो आपको परेशान कर रहे हैं, उन सबको कवर करके आपको ठीक कर देगी। तो सीपिया 30 और कैल्केरिया कार्ब 30, यह दो दवाएँ अगर आप दो दो बूंद दिन में तीन बार लगातार एक महीने तक ले लेती हैं, आप देखेंगे कि आपका चेहरा चमक गया। साथ में जो आप ट्यूब लगाने की बात, एक मन में आपके सवाल उठ रहा होगा कौन सा ट्यूब लगाएँ, कौन सा ऑइंटमेंट लगाएँ, तो मैं उसके लिए बता दूं, एक दवा आती है होम्योपैथी में बर्बेरिस एक्यूफोलियम, इसका आप मदर टिंचर ले लें और इसका पाँच बूंद आप एक चम्मच पानी में डाल लें और उसको आप कॉटन से अपने चेहरे पे सोक करके लगा दें और इसकी दस बूंद सुबह शाम पी लें। आप देखेंगे कि आपका चेहरा चमक गया, शाइन करने लगा, आपकी डलनेस चली गई और झाई तो बिल्कुल ख़त्म हो गई, आप क्लियस्मा और मिलियस्मा के बाहर आ गई।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने का। और डॉक्टर साहब, अब जानना चाहता हूँ कि झाई के लक्षण क्या हैं और इसके कारण क्या हैं, क्यों होती है झाई?
झाई का सबसे कॉमन लक्षण है कि अगर आपको पैचेस दिखें, अगर आपको चेहरे पे पैचेस दिखे तो समझ लीजिए ब्राउन, डार्क ब्राउन पैच के ब्लैक पैच दिखे तो आप समझ लीजिए कि वह झाई है।
जी। हम्म हम्म।
इसके कारण तमाम होते हैं, जैसे हमने बताया एक सन कारण हो गया, धूप की रोशनी से एक टैनिंग होती है, टैनिंग में एक मिलेनोसाइट्स मिले, मिलानिन ज़्यादा बनाते हैं और जब आपके मिलानिन ज़्यादा बनता है वो आपके चेहरे पे दिखता है।
जी।
दूसरा, अभी जैसा मैडम ने उठाया सवाल, मिलियाज्मा हो गया, प्रेगनेंसी के बाद आपके पैचेस आ जाते हैं और वो झाई का रूप ले लेते हैं और उसको भी एक कारण होता है।
हम्म हम्म।
तीसरा कारण इसका हो गया ड्रग इंड्यूस्ड, कि जो आपके बीमारियां होती हैं, एक्जेमा होते हैं, एलर्जीज होती हैं, वो तो ठीक हो जाती हैं, लेकिन उसके बाद जो है आपके ब्लैक पैचेस रह जाते हैं। और चौथा एक और होता है जो आपके क्रॉनिक डिजीज़ के कारण होता है, और इसमें सबसे एक नोटिसेबल जो है वह होता है एडिसन्स डिजीज़।
हम्म
यह एड्रीनल ग्लैंड के कारण होता है, जिसमें आपकी मसल्स बहुत फटीग हो जाती हैं और इससे जो आपके स्किन के फोल्ड्स होते हैं, कई लोगों को आपने देखा होगा उसमें स्किन के जो फोल्ड्स होते हैं वहाँ पे कालापन आ जाता है।
हम्म हम्म। जी।
यह बेसिकली एडिसन डिजीज से आता है और इसका पहचान यह है कि आपके मसल में वीकनेस है। तो अगर आपके मस्कुलर वीकनेस किसी दर्शक के हमारे हो रही है और उसके फोल्ड्स ऑफ स्किन पे, फोल्ड्स ऑफ स्किन पे अगर उसके यह पिगमेंटेशन हो रहा है, HYPER PIGMENTATION, झाई छपाकी हो रही है, तो आपको समझ लीजिए डॉक्टर को तुरंत दिखाना है।
जी। सर हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। ग्वालियर से मेरे दर्शक हैं, जुड़ना चाह रहे हैं। जी हेलो। हेलो जी जी अपना प्रश्न रखें।
हेलो।
हेलो।
हेलो जी, आपकी आवाज़ आ रही है? आप अपना प्रश्न जी, राखी यादव जी हैं ग्वालियर से।
हाँ। हाँ।
जी
बताएं मैम, बताएं।
हेलो।
जी मैम, अपना प्रश्न रखें।
सर मेरे को झाइयाँ प्रेगनेंसी के बाद हुई हैं।
हम्म हम्म।
और काले काले स्पॉट टाइप के और मैंने डॉक्टर से इलाज भी लिया तो उससे कोई आराम नहीं मिला है।
जी
इसका मैडम बहुत सरल उपाय है, जैसा कि हमने आपको बताया। इसके लिए आप तीन होम्योपैथिक दवा ले लें, सीपिया थर्टी, कैल्केरिया कार्ब या कैल्केरिया कार्बोनिकम उसका पूरा नाम है, कैल्केरिया कार्बोनिकम थर्टी, और तीसरी चीज़ आप कर लें बर्बेरिस एक्यूफोलियम। इन तीन चीज़ों का आप इस्तेमाल कर लें, आप देखेंगे कि आपका चेहरा पहले की तरह चमक गया या पहले से बेहतर चमक गया। लोग कहेंगे कि प्रेगनेंसी के बाद आप और जो है डिलीवरी के बाद चमकने लगे हैं। साथ में हम आपको एक और अचूक नुस्खा बताते हैं, आप थोड़ा सा शहद ले लें और शहद में थोड़ा दही डाल लें, दोनों चीज़ों को मिला लें और चेहरे पे एक टाइम रोज़ लगा लिया करें पंद्रह मिनट। उसके बाद गुलाब जल के पानी से थोड़ा पानी में मिक्स करके गुलाब जल से चेहरा धो लिया करें। आप देखेंगे कि आपका जैसा प्रेगनेंसी के बाद जब डिलीवरी आपको जैसे बच्चे की स्किन है उसके बराबर आपकी यानी माँ की स्किन भी हो जाएगी। इससे बेहतर और उपाय नहीं हो सकता आपके चेहरे को प्रेगनेंसी के बाद चमकाने का।
जी, क्या बात है। तो डॉक्टर साहब ने जो बताया उसको फॉलो करें और आपका चेहरा बिल्कुल बच्चों की तरह मासूम हो जाएगा। सब डॉक्टर साहब एक बार दवाई का नाम फिर से हमारे दर्शकों को बता दें अगर कहीं छूट गया तो।
जी हाँ, ये मैंने जैसे कहा था कि लाखों लोगों का ये सवाल होगा।
जी जी।
अगर आपका प्रेगनेंसी के बाद आपके झाई आई है तो उसकी दवा होम्योपैथी में है कैल्केरिया कार्बोनिकम थर्टी, सीपिया थर्टी और बर्बेरिस एक्यूफोलियम का मदर टिंचर।
अच्छा।
कैल्केरिया कार्ब थर्टी आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले सकती हैं, सीपिया थर्टी आप दो दो बूंद दिन में तीन बार साथ में ले सकती हैं, सुबह दोपहर शाम। और बर्बेरिस एक्यूफोलियम आप चेहरे पे भी उसकी कुछ ड्रॉप्स लगा सकती है वाटर में डाइल्यूट करके, और उसके मदर टिंचर को आप दस बूंद या बीस बूंद सुबह शाम पी भी सकती हैं।
जी जी।
और यहाँ पे मैं एक बात और जोड़ दूं, बहुत लोगों का सवाल हो रहा होगा हमारे दर्शकों का कि धूप से सनटैन हो गया है तो क्या करें, तो मैं वो भी बता देना चाहता हूँ।
जी जी।
अगर आपके धूप से सनटैन हो गया है, आपके HYPER PIGMENTATION हो गया है, झाई हो गई है, तो इसकी होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है कैडमियम सल्फ्यूरिकम। आप कैडमियम सल्फ्यूरिकम ले लें, आप देखेंगे कि आपका थर्टी पावर में आपका यह सन टैन भी बिल्कुल ख़त्म हो गया और इस कैडमियम सल्फ नाम की दवा से आपका चेहरा बिल्कुल चमक के नेचुरल फेयर कलर में आ गया।
तो सर ये दवा किस तरह से लेनी है ये भी दर्शकों को बताएं सर।
बस इसके लिए कुछ नहीं, बस आप शीशी ले लें, एक मान लेते हैं साठ रुपए की एक शीशी आती है दवा की, और उसकी दो दो बूंद जुबान पे सीधे डाल लिया करें, बस इतना ही आपको करना है।
जी। मतलब एक एक टाइम दिन में दिन में तीन टाइम।
तीन टाइम, सुबह दोपहर शाम, सुबह खाली पेट, दोपहर में कभी भी, रात में सोते वक्त।
जी सर एक कॉलर हमसे और जुड़ना चाह रहे हैं।
जी।
जी हेलो। हेलो।
हेलो।
जी मैम, अपना प्रश्न रखें।
सर मुझे श्रृंगोमा बीमारी है।
अ, कौन सी बीमारी?
कौन सी मैम?
शिंगोमा शिंगोमा आँखों के नीचे दाने हैं जन्म से ही।
आँखों के नीचे दाने।
जी जी, ये भी आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया।
रजनी जी हैं बरेली से। जी
हाँ बिल्कुल रजनी जी, ये बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया है। ये भी दिक्कत Homeopathy में बहुत अच्छी ठीक होती है। इसके लिए आपके पास बहुत अच्छी दवा है। पहली दवा है thuja, thuja occidentalis. Thuja occidentalis 30 power में अगर आप दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लेती हैं तो आपके आंखों के नीचे यह जो इरप्शन आ रहे हैं आप देखेंगे कि यह चले गए। साथ में इसमें आप दूसरी दवा जो आपके इसका पिगमेंट भी ना पड़े, इसकी दवा है लाइकोपोडियम। आप लाइकोपोडियम क्लेवेटम 30, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, लाइकोक्लेवेटम 30 और आप थूजा ऑक्सीडेंटेलिस 30, इनकी अगर दो दो बूंद दिन में तीन बार ले लेते हैं तो आपका यह आंखों के नीचे जो इरप्शंस आ रहे हैं यह भी पूरी तरह चले जाएंगे और आपकी स्किन बिल्कुल फ्लॉलेस और बिल्कुल स्मूथ या बिल्कुल एक बराबर सी हो जाएगी।
सर, झाई रोग के प्रिवेंशन क्या है, इसका निवारण क्या है, इसके बारे में दर्शकों को बताएं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने करा है दर्शकों को, क्योंकि कहा यह जाता है prevention is always better than cure.
जी जी।
आपको हो ही ना बीमारी, यही सबसे अच्छा इलाज है। तो ये बड़ा अहम सवाल है। झाई से बचने के लिए सबसे पहली चीज़, सबसे पहली बात, आप अपने डाइजेशन को दुरुस्त रखें, अपनी पाचन क्रिया को दुरुस्त रखें, अपने पेट को बिल्कुल साफ रखें।
जी।
अगर आपका पेट साफ है तो वह आपके चेहरे पे दिखेगा, और अगर आपका पेट खराब है, आपको कब्ज बनी रहती है, तो वह भी आपके चेहरे पर झाई के रूप में दिख सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरी बात, आप पानी बहुत पिएं। आज की भाग दौड़ की दुनिया है, हम लोग पानी पीना भूल गए हैं।
हम्म।
बस पानी पीते हैं, जब खाना खाते हैं तो खाना निगलने के लिए पानी पीते हैं, तो पानी को ज़्यादा पिएं।
हम्म।
अपने
सर, दर्शकों को ये बताएं कि औसतन कितना पानी पीना चाहिए एक आदमी को दिन भर में?
औसतन आपको चार लीटर से पाँच लीटर पानी पीना चाहिए।
जी जी।
इससे आपके शरीर, और गर्मी के सीज़न के लिहाज से मैं बात कर रहा हूँ, चार पाँच लीटर पाँच लीटर पानी ज़रूर पिएं ताकि आपके बॉडी की टॉक्सिसिटी बाहर जाती रहे, आपका जो टॉक्सिक वेस्ट है बॉडी की वो बाहर जाती रहे और आपका चेहरा बगैर महंगे इलाज के आपके अंदर की खूबसूरती से और आपके अंदर के निर्मल निर्मल तत्वों से चमकता रहे।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म। जी। बिल्कुल सर, हम आगे बात करेंगे। एक बोकारो से कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे हम बात करना चाहेंगे। हेलो हेलो।
हाँ सर, हेलो।
हेलो जी, अपना नाम बताएं और प्रश्न रखें।
हाँ सर, हम संतोष संतोष बोल रहे हैं।
जी संतोष जी।
हाँ सर, मेरा बच्ची है, उसके गाल में मस्सा हो जाता है।
अच्छा, तो
इसकी संतोष जी, ये भी बड़ा कॉमन और बड़ा अच्छा सवाल है स्किन का। इसका बहुत कारगर दवाएं हैं। मस्सा मस्सा पहले मैं बता दूं होता क्या है, तमाम दर्शक हैं उनको थोड़ा इसका जानकारी भी हो जाएगी। आप लोग कंफ्यूज रहते हैं मस्सा लटक रहा वो है क्या। मस्सा बेसिकली पिन्नो वायरस का इन्फेक्शन होता है, जो पिन्नो वायरस से आपके बॉडी में हो जाता है या वायरस जगह जगह फैलता है। आपकी बच्ची के जो है वो है मोलस्कम कंटेजियोसम।
उसके महीन सा दाना टाइप, छाला टाइप मस्सा होगा, पतला सा, जो कि तमाम बच्चों को हो जाता है, जगह जगह यहाँ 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 ऐसे महीन महीन छाले रूपी दाने रूपी मस्से हो जाते हैं, उसको कहते हैं मोलस्कम कंटेजियोसम। पहली बात आप ये समझ लें। दूसरी बात अब आता है, अगर मोलस्कम हो गया तो इसको हटाएंगे कैसे? बहुत स्वाभाविक सा सवाल है और इसका बहुत स्वाभाविक सा जवाब है। Homeopathy में इसके लिए बहुत कारगर दवा है, आप नोट कर सकते हैं कापी कलम निकाल के। पहली दवा है संतोष जी इसकी डलकामारा, Homeopathy में ये आती है डलकामारा। 200 पावर में आप दो दो बूंद दिन में तीन बार दे दीजिए और इसके साथ दूसरी दवा जोड़ लीजिए कॉस्टिकम। कॉस्टिकम हेनिमिनाई इसका पूरा नाम है, लेकिन आप कॉस्टिकम से ही बाजार में जाएंगे तो आपको मिल जाएगी। तो आप कॉस्टिकम 200 पावर में और इन दवाओं को आपस में ले सकते हैं, साथ में चला सकते हैं डलकामारा को, और आप देखेंगे कि आपके मोलस्कम कंटेजियोसम जो बच्ची के, जो कि आप व्हाट कह रहे हैं, बेसिकली मोलस्कम कंटेजियोसम है, यह जो है वह पूरी तरह वैनिश हो गया और ये जगह जगह इन्फेक्शन होके आगे नहीं फैला।
जी डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कि पेट की खराबी से झाइयाँ होती हैं, इस पे हम बात करेंगे सर।
हाँ, पेट की खराबी एक बहुत,
एक कॉलर हमसे और जुड़ रहे हैं सर।
जी बताएं,
जी हेलो।
हाँ जी सर।
जी, अपना नाम रखें, नाम बताएं और प्रश्न रखें।
जी सर मैं राजदीप बात कर रहा हूँ।
जी राजदीप जी, क्या प्रश्न है आपका? गुड़गांव से हैं राजदीप जी।
जी बताएं।
जी
जी जी सर मेरी वाइफ को क्या है कि गालों पे काले काले धब्बा हो गया उसको छुआ बोलते हैं क्या बोलते हैं सर?
हाँ, उसको झाई और छपाकी बोलते हैं, जो आज का विषय है, बिल्कुल सही।
हाँ जी सर उसके लिए कोई इलाज बताएँ।
बिल्कुल आप कापी पेन निकाल लें, इसका बहुत अच्छा इलाज है। पहला, जैसे हमने कहा कि पेट को साफ रखें, रात का खाना आप छः सात बजे तक खा लें, रात को भूख लगे तो कुछ पोहा वगैरह हल्की फुल्की चीज़ खा लें, पहली बात। दूसरी बात कि पानी बहुत पिए। और तीसरी बात, झाई को हटाने के लिए बहुत कारगर Homeopathy में दवा है। पहली दवा है सीपिया, सीपिया थर्टी, दूसरी दवा है कॉलोफाइलम, कॉलोफाइलम थर्टी, और तीसरी दवा है लाइकोपोडियम, लाइकोपोडियम थर्टी। या तीन दवाओं को आप दो दो बूंद यदि दिन में तीन बार ले लेते हैं तो आप देखेंगे कि महीने से तीन महीने के अंदर सारी झाई चली गई और आप बिल्कुल ठीक हो गए। साथ में धूप से बचें, धूप से बचना बहुत अच्छा है। और एक काम आप और करें, आप तांबे के बर्तन में, तांबे के जग में पानी पिया करें। आप तांबे का जग लें, उसमें रात में पानी रख दें और सुबह वही पानी पिएं। और अगर तांबे का गिलास ले लें तो भी अच्छा है, एक पाँच छः सौ रुपये का आपका खर्चा है, लेकिन जीवन भर के लिए आपका वो साथ देगा। आपके चेहरे पे जो हम लोगों के पुराने ग्रंथ है उसमें तक है कि तांबे को कहा गया, उसमें सातों लाइट्स रिफ्लेक्ट होती है, जो सातों कलर्स होते हैं लाइट के वो उससे रिफ्लेक्ट होते हैं। तो आप तांबे का इस्तेमाल करें, देखेंगे कि सातों रंग आप चेहरे पे चमकेंगे और स्किन बिल्कुल फ्लॉलेस हो जाएगी और सारी झाई चली जाएगी।
सर, अब तहजीब के शहर लखनऊ से एक दर्शक हमसे जुड़ना चाहते हैं।
जी
हेलो। हेलो।
जी सर, अभी कॉल कट गई है, हम आपसे फिर बात करेंगे। सर हम बात कर रहे थे, जैसा आपने बताया कि पानी पीना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, विषय चल रहे थे कि झाई के कारण, तो कारण धूप हो गया है।
जी। कारण, जी। हम्म।
आप डायरेक्ट धूप से, बहुत गर्मी है, बयालीस पैंतालीस डिग्री का टेम्परेचर है, डायरेक्ट धूप से बचे, पानी बहुत पिएं, कब्जियत ना होने दें। उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है रात का खाना जल्दी खा लें।
जी जी जी।
उसके अलावा आप कुदरत देखिए, इस मौसम में खीरा, ककड़ी, कितने सारे फल, कितने सारी इस तरह की चीज़ें लेती है जिसमें कि वाटरी कंपाउंड होते हैं।
हम्म हम्म जी।
तरबूज हो गया, खरबूजा हो गया, खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, आप इसको खाएं।
जी।
आप इन फलों का ज़्यादा इस्तेमाल करें और थोड़े भारी खाने का कम इस्तेमाल करें, क्योंकि इससे आपके पेट में इन्फेक्शन भी गर्मी के दौर में होते हैं, आपका पेट भी बार-बार ख़राब होगा और आपके चेहरे की चमक भी जाएगी। तो अगर आपको चेहरे की चमक लानी है तो आप खीरा, ककड़ी, नींबू, अब सोचिए क्या है, पचास पैसे का नींबू थोड़ा सा नमक और शक्कर डाल के इतनी बढ़िया शिकंजी बना देता है और वो आप पीते रहें, आपका बॉडी हाइड्रेटेड रहेगा, यह आपको ऊर्जा भी देगा, ताकत भी देगा। और विटामिन सी का दो बड़े सस्ते सोर्स होते हैं, पहला सोर्स है आंवला और दूसरा सोर्स है नींबू। अगर आप इन दोनों सोर्सेस का आ, एक कारगर इस्तेमाल में अपने ले आते हैं तो आपको ये चार हज़ार रुपये का ट्यूब नहीं लगाना पड़ेगा। आपका चेहरे की झाई नींबू और आंवले के इस्तेमाल से पूरी तरह चली जाएगी। साथ में अगर आपके झाई है तो आप जैसे बेसन हो गया, आप याद करिए थोड़े पुराने वक्त को जब हम लोग के मदर फादर, माता पिता, दादा दादी जो है वो इस तरह के नुस्खे हम लोग छोटे थे तो लगाया करते थे।
जी जी जी।
आज भी शादी होती है तो उससे पहले लड़की को हल्दी, हालांकि वो एक रस्म भी होती है लेकिन साथ में उसका एक महत्व भी होता है कि चेहरा थोड़ा साफ हो जाए, चमकने लगे, तमाम मेहमान आएंगे, चीज़ें अच्छी लगें। तो यह चीज़ें आपके चेहरे पे चमक लाती हैं। आप खाने में हल्दी का इस्तेमाल करिए, बेसन के उपटन का इस्तेमाल करिए, बाजरे से अच्छा जो है आपकी झाई के जो स्किन डार्क हो गई है, बाजरे से अच्छा स्किन पीलर नहीं है।
सर उपचार पे हम और बात करेंगे और जानना चाहेंगे।
हाँ।
एक दर्शक हमसे जुड़ना चाह रहे हैं। हेलो। हेलो।
हेलो।
जी, अपना नाम बताएं, प्रश्न रखें।
हाँ सर, हम सासाराम से बोल रहे हैं, सागर दुबे।
हम्म हम्म। जी सागर जी, अब क्या प्रश्न है आपका?
हाँ सर, मतलब मेरी पत्नी के छाई हो गया, मतलब प्रेग्नेंट में फिर ठीक नहीं होता है।
हम्म हम्म।
बिल्कुल आपने बहुत सही सवाल उठाया। मैं कह रहा हूं कि सवा सौ करोड़ की इस देश की जनता में कम से कम दस करोड़ लोगों का सवाल यही होगा। प्रेगनेंसी के बाद जो झाई हो गई है, इसकी मैंने बहुत अच्छी दवाएं आपको बताई। कैल्केरिया कार्ब थर्टी आप ले लें, सीपिया थर्टी आप ले लें, लाइकोपोडियम थर्टी आप ले सकते हैं। इस तरह की दवाएं ले लें, इसका बहुत कारगर उपचार है Homeopathy में। और यह झाई वक्त के साथ तीन छः महीने आप दे दें अपने शरीर को इन दवाओं के माध्यम से, झाई भी चली जाएगी और आपका चेहरा भी चमक जाएगा।
सर कुछ दर्शक ये जानना चाहते हैं कि क्या झाई से त्वचा का कैंसर भी होता है?
ऐसा नॉर्मली नहीं होता है, ये एक पहचानने वाली बात है, जैसा कि मैंने इसमें कहा एडिसन डिजीज, वो सब स्थितियां ग्रेव होती हैं, उसका थोड़ा सा ध्यान रखें।
हम्म हम्म।
अगर आपको झाई के अलावा कोई और सिम्टम लगे तो आप डॉक्टर के पास जरूर जाएं।
जी। हम्म हम्म।
इसी में एक और आपने देखा होगा हमारे दर्शकों को शायद किसी को शिकायत या उसके आसपास किसी को शिकायत हो कि पूरा चेहरा काला हो गया है।
हम्म हम्म।
उसमें होता क्या है, आयरन बहुत बढ़ जाता है। जब आयरन बहुत शरीर में बढ़ जाता है, जब आपका 18-19 हीमोग्लोबिन आने लगता है, 17 आने लगता है, तो फिर आपके उस आयरन के कारण भी पिगमेंटेशन झाई होती है।
जी। जी।
यह भी एक थोड़ा रिमोट कारण होता है, लेकिन कुछ लोगों के होता है। इस स्थिति में भी थकान बहुत लगती है और अगर इस तरह का आपको कालापन चेहरे पे लगने लगे, उस तरह की जाए कि पूरा चेहरा कालेपन से कवर हो गया है, तो आप तत्काल डॉक्टर से मिलें, उसको एक मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है।
जी। जी डॉक्टर साहब, एक कॉलर हमसे और जुड़ना चाह रहे हैं। हेलो। हेलो।
हाँ यस सर।
जी मैम, अपना नाम बताएं, प्रश्न रखें।
सर मेरा नाम रितु चौधरी है और मैं ये पूछ रही थी मेरे ना पूरी बॉडी पे और चेहरे पे भी जगह जगह पे लाल मस्से हो गए हैं।
जी। हम्म हम्म। इसका क्या?
जी हाँ मैम, ये इसका बहुत कारगर उपाय है, जैसा कि हम बता रहे हैं। अगर आप पूरा प्रोग्राम देख रहे हो, सबसे पहले अपनी कब्ज़ को ख़त्म करिए, अगर हो तो, ना हो तो कोई अच्छी बात है। अगर कब्जियत या कॉन्स्टिपेशन आपके हो, उसको ख़त्म करिए, जो कि आप अपने लाइफ स्टाइल को चेंज करके ख़त्म कर सकते हैं। सन से अपने आप को बचाइए, धूप के डायरेक्ट एक्सपोजर से अपने आप को बचाइए। और तीसरी बात जो आपके पूरे शरीर पे है तो अनएक्सपोज पार्ट्स में भी है, तो इसके लिए आप दवा कर लें। तीन से छः महीने में इन दवाओं से आप ठीक हो जाएंगी। अगर कॉपी पेन हो तो आप दवा नोट कर लें। जब पूरे जनरलाइज पूरे बॉडी में अगर आपके HYPER PIGMENTATION होता है तो इसकी बहुत अच्छी दवा है क्यूरेर, या Homeopathy की दवा है क्यूरेर थर्टी पावर में दो दो बूंद आप दिन में तीन बार ले लें। आप देखेंगे कि जो है आपका यह झाई पूरी तरह चली गई। साथ में हमने लाइकोपोडियम, सीपा और सीपिया और कॉलोफाइलम बताई है। और अगर आपका पेट खराब रहता है तो इसमें आप आर्सेनिक एल्बम को भी जोड़ सकती है, यह भी बहुत अच्छी दवा है अगर आपको बेचैनी साथ में रहती हो, वरना आमतौर पे तीन चार दवाएं। और बर्बेरिस एक्यूफोलियम आप पीने के लिए और चेहरे पे रुई से लगाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका मदर टिंचर, यह सब मिला के आपको झाई को ख़त्म कर देगा और आपके चेहरे को चमकने को बिल्कुल तय कर देगा।
जी, तो ये था हमारा सेगमेंट हेलो डॉक्टर। अब अपने आखिरी व ख़ास सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, हेल्थ टिप्स।
जी जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जिसमें कि हम लोग उसी लाइन पे चलेंगे कि prevention is better than cure.
बचाव ही सबसे अच्छा साधन है। कम समय मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात, अगर आपको चेहरे को चमकाना और झाई को ख़त्म करना है तो आप कब्जियत को ना होने दीजिए, कॉन्स्टिपेशन को ना होने दीजिए। और इसका सबसे अच्छा तरीका है रात का खाना जल्दी खाना और मल्टीग्रेन आटा खाना, बेसन, बाजरा, जौ, चना। अगर आप इस मिक्स आटे को खाते हैं तो आप देखेंगे कि आपका पेट बिल्कुल सही रहा और पेट सही रहेगा तो आपका चेहरा चमकेगा। दूसरी बात है साथियों, पानी बहुत पीना। अगर आप पानी बहुत पीते हैं तो आप अपने शरीर की सारी टॉक्सिसिटी निकाल रहे हैं और टॉक्सिसिटी यानी सारी वेस्ट को, कंपाउंड्स को अगर अपने शरीर से आप बाहर कर रहे हैं, एक्सक्रीट कर रहे हैं, उसके बाद आपका चेहरा चमकने लगेगा। तीसरी बात आती है जो हमने बताई कि नींबू, आंवला, इस तरह के जो विटामिन सी रिच कंपाउंड है जो आपको बाजार में बहुत सस्ते रेडली अवेलेबल है, आप सबके रेफ्रिजरेटर, आप सबके किचन में मौजूद होंगे, आप इनका इस्तेमाल ज़्यादा करें। चौथी बात एक बताएँ आपको, एक खाना आजकल बहुत जल्दी ख़राब होता है, तो एक जो हमारे जो बड़े शहरों के लोग देख रहे हैं उसमें से बहुत लोग ऐसे होंगे जो सुबह खाना बनाते हैं, रात तक फ्रिज में रख देते हैं। खाना आजकल फर्मेंट हो जाता है और वह आपको ख़राब होके आपको चेहरे और स्किन सबको ख़राब करता है। जो आपका ये आईना है अंदर का, इस आईने को ख़राब करता है, उसको धूमिल करता है। तो आप बहुत अच्छे से खाने को ताज़ा पकाएं और केवल ताज़ा खाना खाएं। उसके बाद तांबा, तांबे का अगर आप के पास अफोर्ड कर सकते हैं तो तांबे के बर्तन, नहीं तो एक तांबे का जग और गिलास जरूर ले आएं। सीधी धूप से आप बचें, डायरेक्ट धूप का इस्तेमाल ना करें। यह सब करके आप अपने को सुरक्षित रख सकते हैं और आपका चेहरा चमकने लगेगा।
जी हाँ दोस्तों, आप इन हेल्थ टिप्स को आजमाएँ और सुंदर दिखें और स्वस्थ रहें। आप अपना मन पसंदीदा कार्यक्रम सेहत आपकी यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। डॉक्टर साहब, हमको इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी
बहुत बहुत धन्यवाद Doordarshan का, जो वो इतना अच्छा प्रोग्राम लेके इस देश की जनता के बीच आते हैं।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने का। हम इसी तरह से जानकारियां आपके बीच लाते रहेंगे, क्योंकि डीडीयूपी को परवाह है आपके स्वास्थ्य की, हम लाए हैं सेहत आपकी।